हेलो फ्रेंड्स, नेटफ्लिक्स पर आई Vishal Bhardwaj की नई movie KHUFIYA अमर भूषण की किताब एस्केप टू नोवेयर पर बेस्ड है। इसे रोहन नरूला और Vishal Bhardwaj ने लिखा है। ये movie Tabu, Ashish Vidyarthi, Ali Fazal, Wamiqa Gabbi जैसे कलाकारों से सजी ट्रू इवेंट बेस्ड है। कहानी में कृष्णा मेहरा यानी Tabu research and analysis wing में काम करते हुए उनकी पोस्टिंग ढाका में होती है। वहाँ वो मिर्ज़ा को पकड़ने की प्लानिंग कर रही हैं। इसी बीच एक मिस्टीरियस लड़की उनसे मिलने आती है और कहती है कि वो उनके साथ काम करना चाहती है और मिर्ज़ा की सारी जानकारी रॉ को देगी। इसके साथ ही एक कहानी और भी चलती है। रॉ में काम करने वाले रवि यानी अली फजल पर उसके अफसरों को शक हो जाता है कि रवि रॉ के ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स किसी और देश को शेयर कर रहा है। इसी की वजह से ढाका की हसीना की मौत हो जाती है। रवि को पकड़ने के लिए उस, उसके घर के सभी लोगों पर निगरानी रखी जाती है। फिर रवि को पकड़ने का दिन तय होता है। इसी बीच रवि को रॉ की हरकतों की जानकारी हो जाती है और वो देश छोड़कर भाग जाता है। अब यहीं पर पता चलेगा कि रवि ऐसा क्यों कर रहा था। रवि के लिए देशभक्ति का क्या मतलब है? क्या रवि के साथ उसके परिवार का कोई और भी शामिल है? क्या रवि पकड़ा जाता है या कहानी कुछ और है? यही सब जानने के लिए आपको movie देखनी चाहिए। सबसे पहले डायरेक्शन की बात करें तो राइटिंग और डायरेक्शन दोनों मजबूत हैं। कहानी में थ्रिल और सस्पेंस लास्ट तक कायम रहता है। विशाल ने एक स्ट्रॉन्ग स्टोरी को दमदार तरीके से पेश किया है। बस एक कमी लगती है कि बीच में बांग्ला भाषा का प्रयोग जो कि थोड़ा अटकता है, क्योंकि सभी बांग्ला नहीं जानते, इसके लिए सबटाइटल देखने पड़ते हैं। एक्टिंग की बात करें तो सबसे पहले नाम आता है तब्बू का। तो तब्बू ने एक बार फिर से अपनी एक्टिंग से सबको हैरान कर दिया है। इतनी अच्छे से अपने रोल को निभाती हैं वो कि लगता है जैसे कि ये किरदार केवल उन्हीं के लिए बना है। रवि के रोल में Ali Fazal really very good. कभी कभी लगता है जैसे वो इतनी गहराई से अपने किरदार को कैसे हैंडल कर लेते हैं। रवि की वाइफ के रोल में वामिका अगेन गुड। उनकी पूरी खुली आंखें कुछ बोलती सी लगती हैं। वो एक्टिंग भी कमाल का करती हैं। रॉ चीफ के रोल में Ashish Vidyarthi का काम ठीक है। Azmeri स्क्रीन पर प्यारी लगती हैं, एक्टिंग भी अच्छी की है उन्होंने। बाकी सभी ने अपने रोल को ठीक से निभाया है जैसा कि उनका किरदार था। Movie में सिंगर राहुल राम ने यारा जी नाम के एक संत का रोल भी किया है। म्यूज़िक और Background Score Vishal Bhardwaj का है जो अच्छा है। Background Score ज़्यादा अच्छे से movie के साथ चलता है। Movie का स्क्रीन प्ले भी अच्छा है। विशाल के लिखे डायलॉग ठीक हैं।
एक लाइन, हर किसी के अपने दर्द और हर किसी का अपना जख्म, काफ़ी गहरी सोच को दिखाती है। मूवी की एडिटिंग A. Sreekar Prasad की है, जो थोड़ी बेहतर हो सकती थी। KHUFIYA मूवी तब्बू, अली फजल और वामिका के साथ Vishal Bhardwaj के डायरेक्शन से सजी मूवी है। आपको निराश तो ये बिल्कुल नहीं करेगी। हाँ, कुछ सवालों के जवाब शायद आपको ना मिलें, कोई बात नहीं, आपका अपना खुफिया दिमाग उन सवालों के जवाब अपने आप ही ढूंढ लेगा। सो एंजॉय KHUFIYA. और हाँ, खुफिया तरीके से चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करते जाएं प्लीज़। Thank you.